नई संसद में बहुजन समाज पार्टी के सांसद दानिश अली के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग करने वाले बीजेपी के सांसद रमेश बिधूड़ी को पार्टी ने बड़ी जिम्मेदारी दी है। भारतीय जनता पार्टी ने रमेश बिधूड़ी को राजस्थान चुनाव के लिए अहम जिम्मेदारी देते हुए उन्हें tonk संसदीय क्षेत्र के लिए पार्टी का चुनाव प्रभारी बनाया है। बीजेपी ने ये फैसला उन अटकलों के बीच लिया है, जिसमें अनुमान लगाया जा रहा है कि कांग्रेस नेता Sachin Pilot tonk विधानसभा सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। वहीं बीजेपी की ओर से सांसद रमेश बिधूड़ी को बड़ी जिम्मेदारी दिए जाने पर बहुजन समाज पार्टी के सांसद दानिश अली ने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा है।
आपने उस नफरत को जो है का इनाम आप दे रहे हैं, नफरत फैलाने का इनाम दे रहे हैं। तो आप बीजेपी का चाल, चरित्र और चेहरा जिसकी वो बात करते हैं बड़े गर्व से, वो एक्सपोज हो गया है। और इनको लगता है कि इस तरीके के लोगों के प्रमोशंस करके ये मेजोरिटी वोट कंसोलिडेट कर लेंगे, ये गलत फहमी में है। क्योंकि इस देश, मुझे उम्मीद, मैं जो समझता हूं कि देश का आम नागरिक एक जो हेट मॉन्गर्स हैं उनको छोड़ करके आम नागरिक इस तरीके की भाषा को कभी भी एक्सेप्ट नहीं कर सकता।
दानिश अली के अलावा अन्य विपक्षी पार्टियां भी इस मामले को लेकर बीजेपी पर हमलावर हैं। टीएमसी की सांसद Mahua Moitra ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि बीजेपी एक कारण बताओ व्यक्ति को नई जिम्मेदारी कैसे दे सकती है? नरेंद्र मोदी जी अल्पसंख्यकों के लिए क्या ये है आपकी स्नेह यात्रा? वहीं कांग्रेस नेता Jairam Ramesh ने एक्स पर लिखा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये सब है इनका बकवास। बता दें कि बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी ने Lok Sabha में चंद्रयान थ्री की चर्चा के दौरान बसपा सांसद कुंवर दानिश अली के खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग किया था। विवाद बढ़ने पर बीजेपी ने बिधूड़ी को कारण बताओ नोटिस जारी कर उनसे जवाब मांगा है कि आखिर उनके खिलाफ पार्टी कार्रवाई क्यों नहीं करे।